दोस्तों कैसे हैं आप लोग? अभी हम पहुंच चुके हैं पवई के पास में बस्ती चकगुलरा नामक गांव है, वहां पर हम पहुंच चुके हैं। और यहां पर है पान की खेती, यानी पान का भीत है। तो अभी हम आपको दिखाने वाले हैं और हम भी पहली बार यहाँ पहुँचे हुए हैं और तो हम आपको दिखाएंगे। video को लास्ट तक देखिएगा, एंड थोड़ा सा मत कीजिएगा और video में लास्ट तक बने रहिएगा। तो अभी हम आपको दिखाने वाले हैं पान की खेती और हम यहाँ पर जस्ट पहुँच ही गए हैं। देखिए बाहर से ये नज़ारा है, पान की खेती है, सब टाटी से छाया हुआ है, जो हमारे यहाँ कहते हैं टाटी। और यहाँ पे क्या कहते हैं हमको नहीं पता, लेकिन हम हमारे यहाँ तो टाटी ही कहते हैं। तो हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं, जस्ट बगल में ही है पान की खेती, तो वहाँ पर जा रहे हैं, हम आपको दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि पान की खेती बहुत ही और यहाँ पर बहुत ही मेहनत लगती है इसकी खेती करने के लिए, क्योंकि ये देखिए जो हमारे पीछे तालाब है, इसी में से पानी ले जाकर पैड़े डाला जाता है सुबह शाम। और जी तो अभी हम चलने वाले हैं अंदर इसके। ये देखिए तो पान की खेती के अंदर हम घुस गए। ये ये देखिए, ये रही पान की खेती। ये देखिए ये पान का पेड़ है दोस्तों, और इस पर पैड़े अभी हम आपको दिखाने वाले हैं एक बड़ा सा, इसको क्या बोलते हैं, ये जो रखा हुआ बड़ा सा, अरे जो पनिया डाला जाता है। ये देखिए मट, इसको यहाँ पर लोटी बोलते हैं, मटका बोलते हैं। इसी से पूरा इसको उस तालाब से पानी भरकर इससे लाया जाता है और इस पान की खेती में सुबह शाम डाला जाता है। ये देखिए ये बीच में आने जाने के लिए है। ये चप्पल निकालना है, ऑटो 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 चप्पल निकालने बाबू। ये देखिए कितनी मेहनत का काम है। ऊपर भी टाटी छाई हुई है और ये सरपुलई लगी हुई है, सरपुलई लगी है, इसी के द्वारा इसको ऊपर चढ़ाया जाता है। और ये देखिए धीरे धीरे इसकी बधाई शुरू हो गई है और इसको बांध के ऊपर चढ़ाया जाएगा। मैं आपको दिखा दूं, ये देखिए ये यहाँ पर बांध उठा है और ऐसे धीरे धीरे जैसे जैसे ऊपर जाएगा वैसे वैसे इसको बांधते ऊपर तक चले जाएंगे। ये देखिए ऐसे पान की खेती।
ये रही पान की खेती, पान की खेती। पहले सुनते थे, आज देख भी लिए और आपको भी दिखा दिए। तो जैसा कि दोस्तों आप देख ही सकते हैं, इस समय हम पान की खेती के अंदर पहुंच चुके हैं और यहाँ पर ये देखिए हमारे पीछे जस्ट पान की खेती है और कितना ही अच्छा लग रहा है। तो और तो देखिए ये रहा पान की खेती और ये रही सरफुलाई, इसी में बांध कर ऊपर चढ़ाया जाता है ये यहाँ। और सुबह शाम मटके में पानी लाकर डाला जाता है और बहुत बहुत ही मेहनत का काम है। तो इसी पर एक लाइक और सब्सक्राइब ठोक दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।